अब हम आ चुके हैं बनारस के तंगलियों में वैशनो स्विट जो की बनारस का सबसे फेमस मलईयों का दुकान है यहां जब लोग बनारस आते हैं तो यहां जरूर आते हैं आए हम मारकंडे सब्दार की दुकान से बात करते हैं कि मलईयों किस तरह बनाया जाता है और यह बनारस का इतना फेमस वेजन क्यों है सर अपना पर्चे दे पहले दर सब्सक्राइब को मारकंडे सब्दार की दुकान है चोकंबा में बहरो यादो बोग आए हैं कि मलईये जो है दूत शिर्फ जाड़े का ही सीजन का चीज है रात को खौला के छट पर रखा जाता है उस जो गुरता है उसके बाद मत के केसल लाशी डाल के बनाया जाता है जी कितनी साल पुरानी है आप दूकानी है यह सौर साल पुरानी है अब इस जगह से बैया है जात किस तरह का होता है एक केसर लाशी डाल के किसरिया मलीये बनता है यह दूत का फ्खेन होता है रात को खवला के छट पर रखाता है जो ओस की बुन गिरती उसको सुबह मता जाता है लगवा कितने घंटे आप लोग रखते होंने से यह रात भर रखता है यह जो गिरती है उसी के अधार पर इंपनता है जिसके बाद यह जाड़े के बाद नहीं मिलेगा इन फेन निकल पूरा दिन जिसके जुबाँ पर एक बार बनारसी मलयों का स्वाद चड़ जाता है वह फिर इसे रोज चकना चाहते हैं अपने स्वाद के लिए मश्भूर बनारस की शर्दियों के तीन महीने मिलने वाली मलयों का दुरलब स्वाद लेने लोग बनारस दूर-दूर से आते हैं यहां के लोग कहते हैं कि शर्दियों में अगर बनारस का मलेयों नहीं खाया तो क्या खाया आजकल भले ही हर गली और चौराहे पर मलेयों मिल जाये पर मलेयों की शरुवात काशी के चोखंबा इस्थित सौ वर्स पुरानी मारकंडे सरदार की दुकान से मानी जाती है दुकान के संचालक भैरों यादों बताते हैं कि मलेयों बनाने के लिए बड़े कडाही में दूद गरम कर चादनी रात में सबनम की भूदों के नीचे रखा जाता है और सुबह दूद को मता जाता है ताकि बादल की तरह जाग पैदा हो सके फिर इलाइची केसर बदाम और पिस्ता डाल कर मलेयों को तयार किया जाता है यह मिठाई किवल सुबह 8 बजे से 12 बजे तक ही मिलती है यहां के लोग बताते हैं कि चौखंबा जैसी मलेयों दुनिया में कहीं नहीं मिलती यहां मिलने वाली मलयो एकदम हलकी होती है और मुह में जाते ही घुल जाती है बनारस के लोग शर्दियों में सुबह सुबह चाय की जगह मलयो ही खाना पसंद करते हैं यहां के बच्चे बताते हैं कि वह सुबह उठकर इस्कूल जाने से पहले मलयो का स्वाद चक्कर ही जात छोटे बच्चे भी रोज अपने माता-पिता के साथ मलयों खाने आते हैं। उसकी बूंदों में तयार होने वाले मलयों केवल स्वादिस्थ ही नहीं, बलकि आरवेदिक दृष्टी से भी बहुत गुड़कारी होती है। उसकी बूंदों में पाये जाने वाले प्रकृतिक म पिर्लस त्वचा को लाप पहुचाते हैं। मलयों में इस्तिमाल केसर, बादाम, शक्ति वर्धक होते हैं। ये सारेरिक ताकत को बढ़ाते हैं। केसर सुंदरता प्रदान करता है। इसके अलावा मलयों नित्र जूती भी बढ़ाती है। बनाईवे चीज़ का है। मेरे पीताजी मरकंडे सजा द्वारा इसको विक्सित किया गया। इसके हमारे ही दुकान से शुरुआत गया है। इसकी बनाने की बिदी है। ये सुबह ख़वला के दूस रात को ओस मे रखाता है। जो ओस की बुन्द गेरती है। इसको मता जा अपना नाम मता दो, मेरा नाम शाश्योत अगरवाल है, मैं क्लास नाइम में पढ़ता हूं, यहां सुबह होता है, मैं मलईयों खाने आ जाता हूं, यहां मलईयों बनारस में मलईयों नहीं खाया तो और क्या खाया, बनारस में मलईयों बहुत ही फेमस है, बनारस में मलईयों पर बहुत बढ़ियां होता है उसके साथ जो दूद दिया जाता है वह बहुत स्वाधिस्ट होता है तो मेरी आप सबसे यह रिक्वेस्ट है कि आप बनारस आईए तो एक बाई जरूर मलगयो खाईए इसकूल से आने के बाद मलय ऐसा लगता है कि इंद पहले वही मिलना थे हैं उसके बाद ही कुछ है जो बनारस की सबसे फेमस बेंजनों में से अग्यार्च चोकंबा चेट के हमारे मारकुने सर्दार जी के जमाने से फेमस है हम लोग बच्पंत आज काते आ रहे हैं जो स्वा लेकिन आप यहां कर देखेंड ऑभार करके निच्छे वह बाहर वाले बरफ रखे रहते हैं उसमें क्रीम डाल देते वर्शन हो जाता है इसमें बजन नहीं होता है आप एक पुरूपरोबी आप खा लिजेगा यहां के लोग कहते हैं बनारस आई और मल consuming नाईक थो क्या है जीहां विशुनात टेंपल के जस्बगल में गली के अंदर चोखंबा करके जगह है जहां मारकंडे सरदार जी की दुकान है कहा जाता है कि यह 100 साल से भी पुरानी दुकान है और इन्हें मलयों का जनक भी कहा जाता है कि इन्होंने ही मलयों की सुरुवात की थी प्रमसाक्षी से आर्थी पांडे बनारस